नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ दोस्तों आप सभी के लिए कुछ जानकारीपूर्ण बातों को लेकर के। जी हाँ दोस्तों, अक्सर देखा होगा आपने कि बहुत सारे लोग गुटखा खाते हैं, लेकिन एक टाइम आता है जब उन्हें समझ में आ जाती है बात कि गुटखा खाना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। हालांकि लिखा भी होता है उसके ऊपर, लेकिन फिर भी जब खा रहे होते हैं कई लोग तो पता नहीं होता है, कई लोग अपने लाइफ पार्टनर की वजह से छोड़ने पे आ जाते हैं, कई लोगों के घर वालों की वजह से ही सही या दोस्तों के ही वजह से छोड़ना चाहते हैं गुटखे को, लेकिन वो छोड़ नहीं पाते हैं। आखिर उन्हें समझ में नहीं आता है कि मैं छोड़ूं कैसे, क्योंकि आदत बन चुकी होती है और आदत बहुत बड़ी चीज़ होती है दोस्तों। कोई भी आदत लग जाए तो वह जल्दी छूटती नहीं है। तो गुटखे की आदत से अगर आप भी परेशान हैं तो कुछ एक gharelu nuskhe हम आप सभी को बता रहे हैं दोस्तों, जिनके सहारे आप छोड़ सकते हैं अपनी इस लत को। गुटखा खाना सेहत के लिए कितना हानिकारक होता है यह तो हम सभी को पता है, लेकिन अगर किसी को गुटखा खाने की आदत अपनी छुड़ानी हो तो वह क्या करे। गुटखा एक ऐसा पदार्थ है जिसकी व्यक्ति को एक बार लत लग गई तो छोड़नी मुश्किल हो जाती है। घर परिवार वाले टोकते टोकते थक जाते हैं। आदत से परेशान इंसान ऐसे में गुटखा खाना तो नहीं छोड़ता, लेकिन हाँ, अपने घर वालों की नज़रों से बचकर ज़रूर इसे खाना शुरू कर देता है। गुटखा एक ऐसी चीज़ है जिसके सेवन से जानलेवा बीमारी कैंसर तक आपके शरीर में घर कर सकती है। अगर आपको भी इसे छोड़ने में परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है तो हम आपको कुछ एक घरेलू उपाय बता रहे हैं दोस्तों। गुटखा छोड़ने के लिए हम या तो डॉक्टर के पास जाते हैं या मार्केट में मिलने वाली चीज़ों का सेवन करना शुरू कर देते हैं। हम यह भूल जाते हैं कि गुटखा छोड़ने का इलाज हमारे घर की रसोई में ही छिपा है। नींबू और सौंफ का सेवन अगर आप रोज़ करते हैं तो आप अपनी इस बुरी आदत से निजात पा सकते हैं दोस्तों। हर तरह की शराब, गुटखा या तंबाकू खाने की अगर आपको आदत हो तो उसके लिए आप ये मिश्रण तैयार कर सकते हैं जो हम आपको बता रहे हैं। इसके लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी 100 ग्राम सौंफ, 10 ग्राम अजवाइन और थोड़ा सा सेंधा नमक लेने की। इन्हें मिक्स कर लें। इसके बाद इसमें दो बूंद इसके बाद इसमें दो नींबू का रस मिलाएं और मिश्रण को तवे पर सेक लें। इस मिक्सचर को आप हमेशा अपनी जेब में रखें। जब भी आपको गुटखा खाने का मन करे तो थोड़ा सा ये मिश्रण जेब से निकाल कर खा लें। इस मिश्रण को खाने से आपका पाचन तंत्र ठीक रहेगा, साथ ही शरीर में खून भी साफ होगा। हालांकि इस मिश्रण को कोई भी किसी भी तरह का साइड इफ़ेक्ट नहीं है, इसलिए खा सकता है। लेकिन फिर भी इसे इस्तेमाल में लाने से पहले एक बार ayurvedic विशेषज्ञ की सलाह ले लेना चाहिए दोस्तों, क्योंकि हो सकता है कि आपकी बॉडी में कुछ और प्रॉब्लम्स हों जो इससे रिलेटेड हों कि आप उस वक्त ये ना खा सकते हों, इसलिए एक बार सलाह ले लेनी चाहिए, इसके बाद सेवन स्टार्ट करना चाहिए। ये सबसे अच्छा देशी नुस्खा है दोस्तों गुटखे या नशे की लत को छुड़ाने के लिए। अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक ऐसी ही महत्वपूर्ण ज्ञानवर्धक बातों को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।